Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। इस लेक्चर में जो है हम ई दृष्टि जो करंट अफेयर्स की बुक है उसको हम कवर करेंगे, जो अभी लेटेस्ट आई हुई है। ठीक है, इससे पहले कवर करने से पहले एक बात मैं करना चाहता हूँ कि बहुत सारे इंस्टीट्यूट और जो यूट्यूब पर पढ़ाते हैं वो सभी लोग ये कह रहे हैं कि एग्ज़ाम हो सकता है सत्रह मार्च को ना हो। ठीक है, तो देखिए एग्ज़ाम जो है सत्रह मार्च को होगा कि नहीं होगा ये आयोग डिसाइड करेगा, लेकिन आयोग जो एग्ज़ाम को क्यों टालेगा इसके पीछे सिर्फ दो तीन रीजन हो सकते हैं। या तो आयोग तैयारी ना कर पाया हो एग्ज़ाम की, एग्ज़ाम कराने की स्थिति में है नहीं अभी वो, ठीक है, किसी वजह से उसके काम में डिले हुआ हो तो हो सकता है एग्ज़ाम टाल दिया जाए। या लोकसभा चुनाव होना है और चुनाव होने के जब एग्ज़ाम होना है उससे पहले अगर अधिसूचना जारी हो जाता है तो एग्ज़ाम श्योर है टलेगा। ठीक है, फिर ये मई जून में ही होगा। और अगर ये केसेज नहीं है तो एग्ज़ाम किसी भी कीमत पे नहीं टलेगा, ये याद रखना। ठीक है, हाँ, और आर ओ आर ओ एकदम कैंसिल ही है एग्ज़ाम। इसका एग्ज़ाम जब अब होगा ये लगभग में मई जून में होगा। ठीक है, ये मान के चलिए। ठीक, हम्म, तो चलिए अब हम देखते हैं। सबसे पहले हम राष्ट्रीय जो करंट अफेयर्स हैं इसको कवर करेंगे। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश में किस मंदिर का शिलान्यास किए हैं? तो इस मंदिर का नाम है श्री कालिकी धाम। ठीक है, श्री कालिकी धाम नाम है और ये किए हैं उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को। और यह मंदिर जो है संभल जिले में स्थित है, ये भी याद रखना। ठीक है, अच्छे से याद रखना, एग्जाम में यही सब पूछे जाते हैं। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है, यूपी से है, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में। अब अगला है, प्रथम digital India future skill summit दो, दो हज़ार चौबीस कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया है गुवाहाटी असम में, और यह आयोजन इसका हुआ पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस को। ठीक है, और इस सम्मेलन का आयोजन किसने किया? तो किए हैं केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान के माध्यम से। ठीक है, याद रखना अच्छे से। अब अगला है, किसे असम का राज्य फल स्टेट फ्रूट घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है काजी नेमू को। ठीक है, अगला है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के दो विषय क्या थे? तो विकसित भारत और भारत लोकतंत्र की मातृका। ठीक है, मातृका याद रखना, अच्छे से पूछा जा सकता है एग्जाम में ये। अब इसी में है पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह का मुख्य अतिथि कौन था? तो ये थे इमैनुअल मैक्रो, इमैनुअल मैक्रो थे। और ये कौन है? फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, याद रखना। और पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया छब्बीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को, ये सबको पता होगा।
अब देखिए इसी में है पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड के लिए सर्वश्रेष्ठ झांकी अवार्ड जजों के पैनल के मूल्यांकन के आधार पर किस राज्य को झांकी दिया गया, ठीक है, किस राज्य को, किस राज्य की झांकी को दिया गया, तो दिया गया है उड़ीसा राज्य की, ठीक है। और उड़ीसा राज्य की झांकी किस थीम पर आधारित थी ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो विकसित भारत में महिला सशक्तिकरण ये उड़ीसा राज्य की झांकी का थीम था, ठीक है, याद रखना अच्छे से। अगला है, सॉरी मतलब इसी में है, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड के लिए जजों के पैनल के मूल्यांकन के आधार पर सर्वश्रेष्ठ झांकी मंत्रालय विभाग का पुरस्कार किस मंत्रालय की झांकी को दिया गया, तो दिया गया है संस्कृति मंत्रालय को, ठीक है। संस्कृति मंत्रालय की झांकी का विषय क्या था, तो था भारत लोकतंत्र की मातृका। अगला है पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड के लिए ऑनलाइन पोल के आधार पर घोषित तीन सर्वश्रेष्ठ झांकियां किन राज्यों की थी। अब देखिए यहाँ पर बात हो रहा है ऑनलाइन पोल के आधार पर, ये थोड़ा याद रखना नहीं तो गलत हो जाएगा। ऑनलाइन पोल अगर की बात करेंगे तो तीन सर्वश्रेष्ठ झांकी जो हैं, प्रथम पे रहा है गुजरात और विषय रहा धोरडो गुजरात के सीमा पर्यटन का एक वैश्विक प्रतीक, ठीक है। अभी धोरडो गांव है एक, तो इसका अभी हम आगे भी चर्चा करेंगे क्योंकि U N W T O ने जो है धोरडो गांव को जो है सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव घोषित किया गया है, ठीक है, याद रखना, अभी आगे मिलेगा, ठीक। अब द्वितीय स्थान पर उत्तर प्रदेश रहा, तो ये याद रखना, अगर ऑनलाइन पोल में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश जो है द्वितीय स्थान पर रहा, इसका विषय रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, विकसित भारत समृद्ध विरासत, ठीक है, याद रखना ये उत्तर प्रदेश, क्योंकि यूपी पीसीएस एग्जाम देने जा रहे हैं तो यूपी के बारे में अच्छे से याद रखना, ठीक। अब तृतीय स्थान पर जो रहा है आंध्र प्रदेश रहा है और विषय रहा आंध्र प्रदेश में विद्यालयी शिक्षा में परिवर्तन, विद्यार्थियों को वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाना, ठीक है, मतलब विद्यार्थी जो हैं वो ग्लोबल स्तर पर, मतलब विश्व स्तर पर जो है कंपटीशन कर सकें, ऐसा उनको बनाया जाए। आंध्र प्रदेश की जो विद्यालय की शिक्षा है उसमें ऐसा कुछ परिवर्तन किया जाए कि वो विश्व में जो है एक प्रतिस्पर्धा कायम कर सकें शिक्षा में, ठीक है। हम्म। अभी अगला है, हाल ही में चर्चा में रही और मूलतः आंध्र प्रदेश से संबंधित विश्व की सबसे छोटी कुबड़ वाली गायों में एक कौन है, तो ये है पुंगनूर गाय। क्या है? पुंगनूर गाय। सामाजिक न्याय की प्रतिमा स्टेच्यू ऑफ सोशल जस्टिस का अनावरण कहाँ किया गया, तो ये किया गया है विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश में। और कब किया गया, तो 19 जनवरी 2024 को। और ये किसकी प्रतिमा है, तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर की, भीमराव अंबेडकर की।
अब अगला है राज्य स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में एक करोड़ से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनकर्ता कौन है? ठीक है, तो ये जो है एक करोड़ में गुजरात पहले स्थान पर, फिर दूसरे पर कर्नाटक, तीसरे पर केरला और चौथे पर तमिलनाडु। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे चारों नाम याद रखना, क्योंकि एग्जाम में अब ऑप्शन में दिया जाता है कि निम्नलिखित में से, जैसे एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा कि राज्य स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में एक करोड़ से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शनकर्ता निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नहीं है। ठीक है, अब गुजरात, कर्नाटक, केरल दे देगा, एक कोई और दे देगा। ठीक है, तो ये तो गुजरात याद रखना, फिर कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु। ठीक है, हाँ ऐसे याद रखना, जी के जी के के टी। ठीक है, याद रखना, मतलब जी के के टी। ठीक, अब इसी में है श्रेणी ये राज्यों में नेतृत्वकर्ता, ठीक है, मतलब लीडर्स किन्हें घोषित किया गया है, तो घोषित किया गया, देखिए नेतृत्वकर्ता में है उत्तर प्रदेश, ये याद रखना, पहले पिछली बार यही एग्जाम में पूछा गया था कि उत्तर प्रदेश का किस श्रेणी में स्थान मिला है, तो नेतृत्वकर्ता में मिला है। ठीक है, श्रेणी ये राज्यों में नेतृत्वकर्ता में, ठीक है, याद रखना। इसके साथ उत्तराखंड, फिर मध्य प्रदेश, असम और आंध्र प्रदेश। ठीक है, मतलब यूपी याद रखना, यूपी से अलग हुआ था उत्तराखंड, इसको याद रखना, फिर यूपी, एमपी और एपी, ठीक है, सब में पी है, उसके बाद में आएगा असम। ठीक है, ये थोड़ा याद करने का तरीका होता है अगर याद ना हो तो। ठीक है, यूपी, एमपी, एपी और उत्तराखंड। ठीक, उसके बाद में असम एक अलग है थोड़ा, ठीक है, याद रखना अच्छे से। अब अगला देखते हैं, अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर में श्री राम लला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन कब हुआ? तो ये हुआ 22 जनवरी 2024 को, 22 जनवरी 2024 को हुआ है, याद रखना। ठीक है, अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि मंदिर का निर्माण किस पारंपरिक स्थापत्य कला शैली में किया गया है? तो ये नागर शैली में किया गया है, याद रखना। अब ये आर्ट एंड कल्चर का है, ये अब नागर शैली के बारे में थोड़ा आप लोग पढ़ लेना अच्छे से, हिस्ट्री का विषय हो जाता है। ठीक है, क्योंकि हिस्ट्री में ये क्वेश्चन पूछ सकता है, नागर शैली के बारे में पूछ सकता है, तो नोट कर लीजिए आप लोग नागर शैली के बारे में अच्छे से देख लेना। ठीक, हाँ, श्री राम जन्मभूमि मंदिर के मुख्य वास्तुकार मतलब चीफ आर्किटेक्ट कौन है? तो ये हैं चंद्रकांत सोमपुरा। ठीक है, चंद्रकांत सोमपुरा हैं। ठीक, श्री राम जन्मभूमि मंदिर का परिमाप लंबाई चौड़ाई ऊंचाई क्या है? तो लंबाई है 380 फीट, चौड़ाई है 250 फीट और ऊंचाई है 161 फीट। ठीक है, 380, 250 और 161। ठीक है, याद रखना अच्छे से। भारत सरकार ने, भारत सरकार ने आयुष दीक्षा की आधारशिला कहाँ रखे? तो ये रखे हैं केंद्रीय आयुर्वेद संस्थान भुवनेश्वर में।
आयुष दीक्षा है क्या? तो आयुष दीक्षा का नाम है सी सी आर ए एस, ठीक है, और इसका पूरा नाम होगा central council for research in Ayurvedic science का एक मानव संसाधन विकास केंद्र है, ठीक है। अब देखते हैं असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव से किसे सम्मानित किया गया? तो रंजन गोगोई को। 15 जनवरी 2025 को भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी की स्थापना कितने वर्ष पूरे होंगे? तो डेढ़ सौ वर्ष। कितने वर्ष? डेढ़ सौ वर्ष पूरे होंगे। भारत के सर्वाधिक भारत के सर्वाधिक लंबी भारत के सर्वाधिक लंबे समुद्री पुल का नाम क्या है? तो इसका नाम है अटल बिहारी वाजपेयी शिवड़ी नहावा शेवा अटल सेतु, ठीक है। और इसको किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इस पुल की कुल लंबाई कितनी है? तो दो सौ सॉरी इक्कीस दशमलव आठ किलोमीटर है और समुद्र में जो है सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर लंबा है, ठीक, ये भी याद रखना। अब अगला है गुजरात, ठीक है। गुजरात में जो है वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन हुआ है, तो ये कब हुआ? दस से बारह जनवरी 2024 के बीच हुआ है। अगर हम संस्करण की बात करेंगे तो दसवां संस्करण रहा है, ठीक है। हाँ, अब देखते हैं अगला, पश्चिम बंगाल सरकार ने किस दिन को राज्य दिवस मतलब पश्चिम बंगाल स्थापना दिवस के रूप में मनाने के लिए अधिसूचना जारी किया है? तो एक जनवरी 2024 पहले ये याद रखना, पश्चिम बंगाल सरकार ने जो है एक जनवरी 2024 को जो है अधिसूचना जारी किए हैं, याद रखना। और किस दिन को? तो पोइला वैशाख, ठीक है, पोइला वैशाख और बंगाली नववर्ष का प्रथम दिन है ये, ठीक है, पोइला वैशाख। तो याद रखना पोइला, पोइला का संबंध हमेशा पश्चिम बंगाल से है। कभी-कभी एग्जाम में मैचिंग भी ऐसे कराया जाता है, ठीक है, तो लोग समझ नहीं पाते हैं, इनडायरेक्ट वे में ये करंट अफेयर्स हैं, ठीक है। तो अगर कहीं पे पोइला है, बस पोइला याद रखना, तो इसका संबंध सीधा वेस्ट बंगाल, ठीक है, इतना याद रखना बस। ज़्यादा राग देखिए, फैक्ट जो होते हैं उसको कनेक्ट करो, बस थोड़ा पकड़ो और चिपका दो, बस ऐसे ही है, ठीक है। बाकी कुछ ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है नहीं, थोड़ा स्ट्रेटजी से पढ़ा जाता है, ठीक है। अब देखते हैं आगे, पश्चिम बंगाल सरकार ने किस गीत को राज्य गीत के रूप में अधिसूचित किया है? तो बंगाल, बंगलार माटी बंगलार जल, रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा रचना, रचना किया गया इसका, ठीक। अब अगला है इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024, तो ये संस्करण है ग्यारहवां, ठीक है, सबसे पहले याद रखना। प्रकाशित किसके द्वारा किया गया है ये क्वेश्चन है, तो हुई वाक्स के द्वारा, ठीक है, और एक प्रतिभा, एक प्रतिभा मूल्यांकन एजेंसी है, ठीक है। रिपोर्ट के अनुसार कार्य के लिए सबसे पसंदीदा राज्य कौन सा है? तो केरल है।
अब इसी में जो है समग्र समग्र युवा नियोजनीयता, समग्र युवा नियोजनीयता, ठीक है, मतलब ओवरऑल यंग एम्प्लॉयबिलिटी एम्प्लॉयबिलिटी कितनी है ये पूछा गया है, तो 51.25% है, ठीक है, ये याद रखना अच्छे से। इंडिया स्किल रिपोर्ट में ये बताया गया है कि जो पूरे युवा हैं, यंग जनरेशन है, उसके 51.25% ही जो है एम्प्लॉय एम्प्लॉय मतलब नियोजित हैं, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट मिला हुआ है उनको, ये याद रखना अच्छे से। अब सर्वाधिक रोजगार योग्य प्रतिभा उपलब्ध कराने वाले राज्य कौन से हैं, तो बिल्कुल याद रखना, सबसे पहले है हरियाणा, ठीक है, हरियाणा एच आर याद रखना, फिर है महाराष्ट्र एम एच ए याद रखना, फिर ए पी, फिर यू पी, ठीक है, फिर केरला, फिर तेलंगाना, ठीक है, याद रखना अच्छे से, एक ये पूरा याद रखना, भूलना नहीं इसमें। और उत्तर प्रदेश का स्थान इसमें रहा है फोर्थ, ये भी याद रखना, ठीक, अच्छे से याद रखना। उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो चौथा है, ठीक है, फोर्थ है, और पहले पर हरियाणा है, ये भी याद रखना, दूसरे पर महाराष्ट्र है, ठीक है, बिल्कुल भूलना नहीं। रोजगार योग्य युवाओं की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है, तो हरियाणा में है, कितना है, 76.47%, ठीक है, मतलब हरियाणा में जो है इतने लोग रोजगार योग्य हैं, ठीक है। हम्म। अब अगला है न्यू पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से न्यू भाऊपुर जंक्शन खंड को किसने राष्ट्र को समर्पित किया, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और इस खंड की लंबाई कितनी है, तो 402 किलोमीटर है। और यह कॉरिडोर जो है, यह, यह किस कॉरिडोर का खंड है, तो ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर, ठीक, याद रखना अच्छे से। विश्व के सबसे बड़े कार्यालय भवन का उद्घाटन कहाँ किया गया है, तो सूरत में, और इसका नाम है सूरत डायमंड बोर्स, ठीक। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस हवाई अड्डे को, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय विमान पतन घोषित किए हैं, तो सूरत हवाई अड्डा, ठीक है। अब अगला है भारत का पहला पूर्णतः इंटीग्रेटेड स्कूल ऑफ सस्टेनेबिलिटी कहाँ लॉन्च किया गया है, तो आईआईटी कानपुर में, ठीक है, कोटक महिंद्रा बैंक एवं आईआईटी कानपुर की साझेदारी से। अब अगला है कैश फॉर क्वेरी घोटाले मामले में संलिप्तता के कारण किस सांसद को लोकसभा से अयोग्य घोषित किया गया है, तो इनका नाम है महुआ मोइत्रा, ठीक है, और अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस की जो है ये वहाँ से सांसद हैं, ठीक है, मतलब इस पार्टी की ये सांसद हैं, सदस्य हैं मतलब, ठीक है, याद रखना।
महुआ मोइत्रा किस लोकसभा सीट से सांसद हैं? तो कृष्णा नगर पश्चिम बंगाल में पड़ता है, वहीं से सांसद है। ठीक है, अब सांसद थी, अब तो हट गई हैं। किसके द्वारा क्राइम इन इंडिया 2022 रिपोर्ट जारी किया गया है? तो राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा जारी किया गया है। रिपोर्ट के अनुसार प्रति लाख प्रति लाख जनसंख्या पर अपराध दर वर्ष 2021 के 445.9 से घटकर 2022 में कितनी हो गई है? तो 422.2। ठीक है, याद रखना अच्छे से। प्रति लाख जनसंख्या पर सबसे कम अपराध किस महानगर में हुए हैं? तो कोलकाता में हुए हैं। ठीक है, सबसे कम अपराध। विश्व के पहले पोर्टेबल अस्पताल का अनावरण कहाँ किया गया है? तो ये गुरुग्राम हरियाणा में किया गया है। ठीक है, और इस अस्पताल का नाम क्या है? तो आरोग्य मैत्री एंड क्यूर। और इसे जो है किस परियोजना के तहत निर्मित किया गया है? तो भीष्म परियोजना के तहत निर्मित किया गया है। ठीक है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने विशेष रूप से संवेदनशील जनजातियों के लिए किस योजना को मंजूरी मंजूरी प्रदान की है? ठीक है, तो इसका नाम है प्रधानमंत्री जनमन। ठीक है, प्रधानमंत्री जनमन योजना है और ये नवंबर 2023 में जो है शुरुआत किया गया है, मंजूरी दिया गया है। ठीक है, और ये है किसके लिए? तो संवेदनशील जनजातियों के लिए है, बिल्कुल याद रखना। और जनमन का जो है पूरा नाम है, मतलब विस्तारित रूप है, तो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय महाअभियान। ठीक है, अच्छे से याद रखना। नवंबर 2023 याद रखना, क्योंकि मुझे पता है ये पाँच छः योजना का नाम दे देगा और कूट लगवाएगा कि पहले कौन फिर कौन फिर कौन, तो ऐसे याद रखना। हो सकता है दे दिया जाए प्रधानमंत्री जनमन, तो प्रधानमंत्री जनमन अभी लेटेस्ट आया है नवंबर 2023 में। ठीक है, तो ये सबसे लास्ट में होगा, अगर इसके बाद अभी कोई योजना लॉन्च नहीं हुआ है जहाँ तक मुझे पता है। ठीक है, हुआ होगा तो अभी आगे मिल जाएगा। ठीक है, वैसे हुआ नहीं है। ठीक, तो याद रखना अच्छे से इसको। अब अगला है क्वेश्चन, द हम्प नामक द्वितीय विश्व युद्ध संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है पासीघाट में और ये पड़ता है अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पड़ता है? अरुणाचल प्रदेश में। ठीक, अब अगला है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस समूह को, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस समूह को ड्रोन उपलब्ध कराने से संबंधित योग एक योजना की मंजूरी प्रदान की है? ठीक है, तो महिला स्वयं सहायता समूहों को। ठीक, अब अगला है, दस हजार में जन औषधि केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो एम्स देवघर, और यह है झारखंड में।
हाँ, अब अगला, आयुष्मान भारत हेल्थ और वेलनेस सेंटर का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम रखा गया आयुष्मान आरोग्य मंदिर। ठीक है, आयुष्मान आरोग्य मंदिर। काशी तमिल संगमम का दूसरा चरण कब आयोजित किया गया? तो 17 से 30 दिसंबर 2023 के बीच। यह संगमम कहाँ आयोजित किया गया? तो वाराणसी, उत्तर प्रदेश में। गुजरात ने किस मछली को राज्य मछली घोषित किया है? तो घोल मछली को। किस राज्य की रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन को संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन की ग्लोबल केस स्टडी लिस्ट में शामिल किया गया है? तो केरल। ठीक है, याद रखना। विश्व के पहले थ्री डी प्रिंटेड मंदिर का अनावरण कहाँ किया गया? तो सिद्धिपेट, तेलंगाना में। साथी पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और आईआईटी कानपुर। साथी का पूर्ण रूप है तो self assessment test and help for entrance examination. Agni पहल किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो केंद्रीय आयुष मंत्रालय के द्वारा। अग्नि से क्या तात्पर्य है? तो आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल। किस शहर से विकसित भारत संकल्प यात्रा शुभारंभ किया गया? तो खूंटी, झारखंड से। किस राज्य द्वारा हर बच्चे के लिए हर अधिकार अभियान लॉन्च किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के द्वारा। City investment to innovate integrate and sustainable 2.0 challenge launch किया गया तो नई दिल्ली से, और कब? 16 नवंबर 2023 से। सिटीज 2.0 का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो एकीकृत अपशिष्ट प्रबंधन के साथ चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना। ठीक। उत्तर प्रदेश के पहले भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ लोकार्पण किया गया? तो इटावा में। अब देखिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश के सबसे बड़े कन्या पूजन कार्यक्रम शक्ति वंदन का आयोजन किया गया? तो गोंडा में किया गया। और ये कब किया गया है? तो 22 अक्टूबर 2023 को। यूपी एग्जाम है, डेट भी याद रखना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने चित्तौड़गढ़ राजस्थान दौरे पर किस ऐतिहासिक मंदिर का दौरा किए? तो इसका नाम है सांवरिया सेठ मंदिर। ठीक। आईएसओ 9001 2015 प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला भारत का पहला महिला थाना कहाँ स्थित है? तो भोपाल, मध्य प्रदेश में। देश की पहली रैपिड रेल सेवा का नाम क्या है? तो नमो भारत। और राष्ट्र राष्ट्रव्यापी ऑपरेशन चक्र 2 नामक अभियान किसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो केंद्रीय जांच ब्यूरो के द्वारा। यह अभियान किसके खिलाफ प्रारंभ किया गया? तो संगठित साइबर अपराध के खिलाफ। गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में समूह शहीद स्मारक पुस्तकालय का उद्घाटन किया? तो गांधीनगर गुजरात में। यह स्मारक किस क्रांति से संबंधित है? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने युवा विकास के लिए किस नए सरकारी मंच को लॉन्च किया? तो ये मेरा युवा भारत इसका नाम है। उत्तर प्रदेश राज्य का जलीय जीव किसे घोषित किया गया? तो गंगेय डॉल्फिन को। भारत का पहला हरित ऊर्जा पुरातत्व स्थल कौन सा है? तो तट मंदिर, ये तमिलनाडु में है, ठीक है। देश का दूसरा राज्य जिसने जाति आधारित सर्वेक्षण कराने का घोषणा किया है तो राजस्थान। देश का जाति आधारित सर्वेक्षण कराने वाला पहला राज्य है तो कौन है? बिहार। भारत की सबसे बड़ी पंप, पंप भंडारण परियोजना की आधारशिला कहाँ रखा गया? तो नीमच, मध्य प्रदेश में। इसकी क्षमता कितनी है? तो 1440 वाट। अक्टूबर 2023 में बाढ़ के कारण खबरों में रही दक्षिण लाहोनक झील किस राज्य में अवस्थित है? तो सिक्किम में है। अब ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि दक्षिण लाहोनक, ठीक है, दक्षिण लाहोनक झील कहाँ है? तो सिक्किम में है। इनडायरेक्ट रूप में पूछा जा सकता है, याद रखना। विजयपुर औरैया फूलपुर पाइपलाइन परियोजना को किसके द्वारा राष्ट्र को समर्पित किया गया? तो प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा। यह परियोजना किस राज्य में विस्तृत है? तो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण दूसरे के तहत राज्य को 100% ओडिया प्लस का दर्जा दिया गया तो उत्तर प्रदेश को, ठीक है, याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। पहला नीलगिरी तहर दिवस मनाया गया 7 अक्टूबर 2023 को। नीलगिरी तहर किस राज्य का राजकीय पशु है? तो तमिलनाडु का है। पुराने संसद भवन को अब किस नाम से जाना जाएगा? तो संविधान सदन के नाम से। आदि शंकराचार्य की स्टेच्यू ऑफ वननेस का अनावरण कहाँ किया गया? तो किया गया ओंकारेश्वर, मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण Current अफेयर्स हैं जो इस लेक्चर में हम कवर किए हैं। अगर आप लोग सपोर्ट बनाए रहेंगे, चैनल को लाइक करते रहेंगे, सब्सक्राइब करते रहेंगे, तो हम इस सीरीज को कंटिन्यू कर देंगे। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं बनाएंगे तो सीरीज को कंटिन्यू बिल्कुल नहीं करूँगा, बंद कर दूंगा यहीं पर, क्योंकि मेहनत तभी होगा जब मुझे कुछ रिस्पांस मिलेगा। मेहनत नहीं करेंगे, बिल्कुल नहीं करेंगे। जब सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, तभी आगे लेक्चर आएंगे, नहीं तो नहीं आएंगे, ठीक है। हाँ, thank you for watching this lecture.